ज्योतिष की दुनिया में आपका स्वागत है। यदि आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि आप चाहते हैं कि वीडियो अपलोड होते ही आपको सूचना मिल जाए तो अलार्म बटन को ऑन करें और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना न भूलें।
नमस्कार, मैं Alok Tiwari आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं और आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आपके सामने पंचांग के अध्ययन की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए एक नया वीडियो लेकर के प्रस्तुत हुए हैं। तो आज की वीडियो में चर्चा का विषय क्या है, आज हम किस चर्चा को लेकर के आपके सामने प्रस्तुत हुए हैं, आज की वीडियो का शीर्षक क्या है। प्रस्तुत है आज की वीडियो में चर्चा का विषय पंचांग में करणों के गुण एवं स्वभाव। जी हाँ, आज हम इसी के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे कि करणों के गुण एवं स्वभाव क्या हैं। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक सूचना देना चाहते हैं कि हमारा एक चैनल और भी है जिसका नाम है हिंदू तीर्थ स्थल। उस चैनल पर हिंदू, जैन, बौद्ध एवं सिख समुदाय के संपूर्ण तीर्थ स्थलों की जानकारी प्रस्तुत की जा रही है। यदि आप उन तीर्थ स्थलों की जानकारी निरंतर प्राप्त करना चाहते हैं तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। उस चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर उपलब्ध है। आइए इस वीडियो को अब प्रारंभ करते हैं। सभी करणों के गुण एवं स्वभाव भिन्न भिन्न होते हैं। इन्हीं के आधार पर शुभ कार्य करने का निर्धारण भी किया जाता है। ग्यारह करण होते हैं और सभी करणों के गुण एवं स्वभाव भिन्न भिन्न होते हैं। एक दूसरे से कोई भी मैच नहीं करते हैं। सबके गुण और सबके स्वभाव अलग-अलग होते हैं। इन्हीं के आधार पर शुभ कार्य करने का निर्धारण भी किया जाता है। यदि आप कोई शुभ कार्य करने जा रहे हैं तो ऐसे करण के साथ शुभ कार्य करना चाहिए जो शुभ फलदायक होंगे, जिनका स्वभाव अच्छा होगा, जिनका गुण अच्छा होगा। तो आइए सभी करणों के गुण एवं स्वभाव के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। बवकरण। बव चरकरण है। इस करण का प्रतीक चिन्ह सिंह है। इसका गुण समभाव है तथा इसकी अवस्था बाल्यावस्था है। बवकरण में जन्म लेने वाले जातक स्वावलंबी होते हैं, मेहनती होते हैं, अपना काम स्वयं करना पसंद करते हैं। जातक स्वयं की इच्छा से काम करता है और तब तक संतुष्ट नहीं होता जब तक कार्य की सिद्धि न हो जाए। बवकरण में जन्म लेने वाला जातक अपनी इच्छा से काम करता है। यदि स्वयं की इच्छा शक्ति है तभी वह काम करेगा और काम भी ऐसा करेगा कि जब तक कार्य की सिद्धि न हो जाए, कार्य पूर्ण न हो जाए, तब तक वह संतुष्ट भी नहीं होता है।
इससे आप यह कह सकते हैं कि जिस भी काम में ऐसे जातक जूझते हैं तो अंतिम पड़ाव तक पहुंचकर ही चैन लेते हैं। ऐसा व्यक्ति जहां भी रहता है उसकी अपनी पहचान और एकाधिकार होता है। बवकरण में जन्मे जातक जहां कहीं भी रहें अपना पहचान अवश्य बनाते हैं और उनका एकाधिकार होता है। जिस भी क्षेत्र में वे होते हैं उनका दबदबा बना हुआ रहता है, उनकी अपनी अलग पहचान होती है, उनका एकाधिकार होता है। ऐसा जातक बुद्धि और पराक्रम का उपयोग करता है, इस कारण शत्रु इसे कभी पराजित नहीं करते हैं। जातक अपनी बुद्धि लगाता है, पराक्रम का भी प्रदर्शन करता है, तो बुद्धि और पराक्रम एक साथ जब सामने आते हैं तो ऐसी स्थिति में शत्रु इसे कभी पराजित नहीं कर सकते हैं। पराक्रम भी है तो पराजित कैसे करेंगे, और पराक्रम बुद्धि के साथ पराक्रम आ रहा है तो जो भी उपाय करेंगे, बुद्धि लगाकर उपाय करेंगे तो शत्रु तो ऐसे भी परास्त हो जाएगा, शत्रु कहां पराजित कर पाएगा। बवकरण में जन्मे जातक समाज में अपने कार्यों द्वारा सम्मान प्राप्त करते हैं। बवकरण में जो भी जातक जन्मे होते हैं वे जातक अपने कार्यों द्वारा सम्मान प्राप्त करते हैं। समाज में कुछ ऐसा कार्य कर जाते हैं जो समाज के दृष्टिकोण से समाज के हित में होता है। इस कारण से ऐसे जातक समाज में अपने कार्यों द्वारा सम्मान भी प्राप्त करते हैं, समाज के द्वारा इन्हें सम्मानित भी किया जाता है। सामाजिक संघ में, सामाजिक संगठन में इन्हें कोई बड़ा पद भी प्राप्त होता है। बवकरण में जन्मे व्यक्ति का स्वभाव आशावादी होता है एवं ये शुभ एवं धार्मिक कार्यों को करने में विशेष रुचि लेते हैं। आशावादी होते हैं, कभी निराश नहीं होते हैं। यदि कोई काम नहीं भी बन रहा है तो उसके पीछे से वे उम्मीद जगा करके रखते हैं, आशा रखते हैं कि यह काम हो ही जाएगा। साथ ही साथ वबकरण में जन्मे व्यक्ति शुभ एवं धार्मिक कार्यों को करने में भी रुचि लेते हैं। पूजा पाठ में रुचि होगा, कोई धार्मिक अनुष्ठान हो रहा होगा वहां पर रुचि लेंगे, श्रीमद् भागवत हो रहा हो, कोई पूजन हो रहा हो, कोई अनुष्ठान हो रहा हो, कोई यज्ञ हो रहा हो, उसमें अवश्य शामिल होने का प्रयास करते हैं। बवकरण में जन्मे जातकों के स्वभाव में बालपन आजीवन विद्यमान रहता है। बवकरण में जो भी जातक जन्म लेते हैं उनके स्वभाव में बालपन आजीवन बना रहता है, बचपना रहता है। बुढ़ापे में भी उनके अंदर कोई न कोई बचपने वाली आदत दिखाई देती ही देती है। स्थिर भाव से कार्य के प्रति समर्पित रहते हैं। स्थिर भाव से कार्य के प्रति समर्पित रहते हैं, इसका क्या मतलब है?
इसका मतलब यह है कि ऐसे जातक जिस भी काम को अपने हाथ में लेते हैं उस काम के प्रति स्थिर हो जाते हैं। जब तक वह काम पूरा ना हो तब तक उनकी नींद, उनकी चैन, उनका भूख सब कुछ गायब रहता है। जब वे उस काम को उस काम के अंजाम तक पहुंचा लेते हैं तभी वे चैन की नींद सो पाते हैं। यही कारण है, यही बात यहाँ पर बोला जा रहा है कि स्थिर भाव से कार्य के प्रति समर्पित रहते हैं। कोई भी कार्य करना हो उसके प्रति समर्पण की भावना इनके अंदर कूट कूट कर भरी होती है। बवकरण में जन्मे जातक शुभ कार्यों के प्रति आस्थावान एवं अनैतिक कार्यों के प्रति नकारात्मक भाव रखते हैं। जिन भी जातकों का जन्म बवकरण में हुआ हो ऐसे जातक शुभ कार्यों के प्रति आस्थावान होते हैं एवं अनैतिक कार्यों के प्रति नकारात्मक भाव रखते हैं। यदि कहीं पर इनको यह दिख जाता है कि कोई अच्छा काम हो रहा है, कोई नेक काम हो रहा है, कोई शुभ कार्य हो रहा है, उसके प्रति आस्थावान हो जाएंगे, अर्थात उसमें सम्मिलित होने का भरपूर प्रयास करेंगे। लेकिन यदि कहीं पर इनको यह लग गया कि कोई गड़बड़ हो रहा है, कोई गलत काम हो रहा है, कोई अनैतिक कार्य हो रहा है, उसके प्रति नकारात्मक भाव रखते हैं, वहां से कोसों दूर रहने का प्रयास करते हैं। बवकरण में जन्मे जातक प्रतापी होते हैं। उनका प्रताप, उनका यश, उनकी कीर्ति, उनकी ख्याति चहुं ओर फैली हुई होती है। एक अन्य मत के अनुसार बवकरण में जन्मे जातकों का किसी नशे के प्रति झुकाव हो सकता है या ये किसी प्रकार के नशे के आदि आसानी से हो सकते हैं। इस बात को ध्यान से समझिएगा। एक अन्य मत के अनुसार कहा जा रहा है, महर्षि पराशर के मत के अनुसार नहीं है यह। एक अन्य मत के अनुसार बवकरण में जन्मे जातक नशे के प्रति झुकाव दिखाएंगे या नशे के आदि हो जाएंगे, लेकिन यह बात महर्षि पाराशर के ग्रंथ पर नहीं लिखा हुआ है। हमें एक पुस्तक पर मिल गया था तो हम इसे जोड़ दिए हैं, लेकिन हम भी इससे सहमत नहीं हैं क्योंकि यह महर्षि पाराशर के पुस्तक पर उपलब्ध नहीं है। बालवकरण बालवचर करण है। इसका प्रतीक चिन्ह चीता है। यह कुमार माना गया है तथा इसकी अवस्था बैठी हुई मानी गई है। कुमार है मतलब अभी बचपन में है और इसकी अवस्था बैठी हुई मानी गई है। इस करण में उत्पन्न बालक तेज एवं फुर्तीला होता है। ध्यान से समझिएगा, बालव करण का प्रतीक चिन्ह चीता है और चीता में कितनी फुर्ती होती है यह बात आप सबको पता होनी चाहिए। यही कारण है कि बालव करण में जन्मे जातक या बालव करण में उत्पन्न बालक तेज एवं फुर्तीला होते हैं। इनके दाम्पत्य जीवन में क्लेश बना रहता है। यह आम बात है, आजकल देखने को मिलता है कि दाम्पत्य जीवन में थोड़ा मोड़ा क्लेश बना रहता है। ऐसी भी स्थिति नहीं आती है कि अलगाव की स्थिति हो जाए, लेकिन थोड़ा मोड़ा क्लेश देखने को अवश्य मिलेगा। यह कोई विशेष चिंतनीय बात नहीं है।
बालवकरण में जन्म लेने वाले जातक अत्यधिक जिज्ञासु प्रवृत्ति के होते हैं, जिसके कारण ये अनेक विषयों के ज्ञाता भी होते हैं। ध्यान से समझिएगा कि जो जातक बालवकरण में जन्मे होते हैं वे अत्यंत जिज्ञासु प्रवृत्ति के होते हैं। जिज्ञासु अर्थात सब कुछ जानने की प्रवृत्ति इनके अंदर होती है, यह भी जान लें, वह भी जान लें, यह भी जान लें। और इसी जानने की प्रवृत्ति के कारण अनेक विषयों के ज्ञाता भी हो जाते हैं। भाई सब कुछ जानने की प्रवृत्ति है, खोज की प्रवृत्ति है, जिज्ञासु हैं, जानने की इच्छा रखते हैं। इसी से आप अनुमान लगा सकते हैं कि ये कितने विषयों के ज्ञाता हो सकते हैं। धार्मिक रूप से अधिक आस्थावान होते हैं। बालवकरण में जन्मे जातक धर्म के प्रति विशेष रुचि दिखाते हैं। धर्म कर्म का जहां भी काम हो रहा हो वहां पर ये सम्मिलित होने का सदैव प्रयास करते हैं। धार्मिक स्थलों के निर्माण कार्य के लिए योगदान करने के परम इच्छुक होते हैं। जो भी जातक बालवकरण में जन्म लिए हुए होते हैं उनकी प्रवृत्ति ऐसी होती है कि जब उन्हें यह पता चल जाए कि किसी विशेष स्थान पर कोई धार्मिक स्थल का निर्माण कराया जा रहा है, वहां पर अवश्य जाते हैं और जो भी संभव हो पाता है तन मन धन से सहयोग प्रदान करते हैं, अपना योगदान वहां पर अवश्य देते हैं। धार्मिक क्षेत्र में उच्च ज्ञान रखने वालों का सत्संग करते हैं। धार्मिक क्षेत्र में जिस भी व्यक्ति के साथ अधिक ज्ञान होता है उसे ही वे खोजते हैं और उसी के साथ जाकर के बैठते हैं, उसी के साथ सत्संग करते हैं। क्यों? क्योंकि धार्मिक रूप से आस्थावान भी होते हैं, धार्मिक स्थलों के निर्माण कार्य के लिए योगदान देने के भी परम इच्छुक होते हैं। जब ये गुण है तो सत्संग का भी गुण इनके अंदर होगा। और सत्संग किससे किया जा सकता है? जो गुणी हो, ज्ञानवान हो। इसलिए धार्मिक क्षेत्र में उच्च ज्ञान रखने वालों का सत्संग सदैव बालवकरण वाले जातक किया करते हैं। अनेक तीर्थ स्थलों की यात्रा करते हैं। अपने जीवन काल में विभिन्न तीर्थ स्थलों की यात्रा करते हैं। कभी इस तीर्थ जाएंगे, कभी उस तीर्थ जाएंगे, लेकिन तीर्थ यात्रा बहुत करते हैं। बालवकरण में जन्मे लोगों के अंदर शिक्षा, ज्ञान एवं धर्म से जुड़े क्षेत्रों में सम्मान प्राप्त करने का एक विशेष गुण विद्यमान होता है। बालवकरण में जन्मे जातक शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ जाते हैं और सम्मान प्राप्त करते हैं, ज्ञान के क्षेत्र में आगे बढ़ जाते हैं और सम्मान प्राप्त करते हैं, धर्म के क्षेत्र में भी कुछ ऐसा कर जाते हैं कि उनसे उच्च धार्मिक गुरु या धार्मिक समाज की ओर से इन्हें सम्मान अवश्य दिया जाता है, इन्हें सम्मान अवश्य प्राप्त होता है। कोई भी कार्य जल्दी करने की आदत होती है तथा अपने आसपास के माहौल के प्रति पूर्ण रूपेण सजग होते हैं। कोई भी कार्य जल्दी करने की आदत होती है, जो भी काम हाथ में लिए टाल मटोल की कोई गुंजाइश नहीं भैया, हाथ में काम आया और फटाफट कर डालो, ऐसी इनकी आदत होती है। तथा अपने आसपास के माहौल के प्रति पूर्ण रूपेण सजग होते हैं। अड़ोस में, पड़ोस में, आगे पीछे, दाएं बाएं, इनके मोहल्ले में क्या हो रहा है, कौन सी घटना घटित हो रही है, शुभ घटना अशुभ घटना, जैसी भी घटना हो, जो भी माहौल आसपास में हो, उसके प्रति पूर्ण रूप से सजग होते हैं। यदि अनहोनी घटना है सावधान रहेंगे, अच्छी घटना या कोई शुभ समाचार है वहां पर उपस्थित हो जाएंगे। कौलव करण कौलव चरकरण है। इसका प्रतीक चिन्ह शुकर है, शुकर अर्थात सुअर। यह अत्यंत शुभ और उन्नत फल देने वाला तथा ऊर्ध्व अवस्था का करण माना गया है। कौलव करण शुभ फलदायक है, उन्नति प्रदान करने वाला है तथा ऊर्ध्व अवस्था का करण माना गया है, खड़ा रहने वाला करण माना गया है। कौलव करण में जन्म लेने वाले जातक निडर होते हैं तथा संयुक्त परिवार के समर्थक होते हैं। इनका परिवार बड़ा होता है। ध्यान से समझिएगा, कौलव करण में जन्म लेने वाले जातक निडर होते हैं। यहां पर तो यह बात हो गई कि वे निडर होंगे, संयुक्त परिवार का समर्थन करने वाले होंगे, और जब संयुक्त परिवार का समर्थन करेंगे तो स्वाभाविक सी बात है कि इनका परिवार बड़ा होता है। संयुक्त परिवार का ही मतलब हुआ कि बड़ा सा परिवार होगा, तभी तो वह संयुक्त परिवार कहलाएगा। पति पत्नी है तो वह कहाँ से संयुक्त परिवार, वह तो एकल परिवार हो गया। पति पत्नी है, बच्चा है। संयुक्त परिवार मतलब भाई बंधु चाचा भतीजे सब एक साथ रह रहे हैं, वह संयुक्त परिवार होता है। और यदि ऐसा परिवार मिल जाए तो वह परिवार तो बड़ा ही होगा। जातक उत्तम एवं कई प्रकार के वाहनों से युक्त तथा सदैव अच्छे कार्य करने में तत्पर होंगे। जातक उत्तम एवं कई प्रकार के वाहनों से युक्त होगा, उत्तम वाहन होंगे, कई प्रकार के वाहन होंगे तथा सदैव अच्छे कार्य करने में तत्पर होते हैं। कभी ये गलत काम करना पसंद नहीं करते हैं। अपने जीवन काल में सदैव शुभ या अच्छे कार्य ही करना पसंद करते हैं। स्वयं का मान सम्मान और पहचान बनाने के लिए सदैव प्रयत्नशील होते हैं तथा स्वाभिमानी भी होते हैं। स्वयं का मान सम्मान और पहचान बनाने के लिए ये अपने मान सम्मान के खिलाफ नहीं जा सकते और अपना पहचान बनाने के लिए, चहुओर अपनी ख्याति फैलाने के लिए सदैव प्रयत्नशील होते हैं तथा स्वाभिमानी भी होते हैं। अपने मान सम्मान के खिलाफ कुछ सुन नहीं सकते भैया। यदि इनके मान सम्मान की बात हो गई तो ये डंडा लेके खड़े भी हो सकते हैं, यह भी ध्यान रखिएगा। कौलव करण में जन्म लेने वाले लोग मिलनसार प्रकृति के होते हैं एवं इनके मित्रों की संख्या भी अधिक होती है। कौलव करण में जो भी जातक जन्म लेते हैं अत्यधिक मिलनसार होते हैं। यही कारण है कि इनके मित्रों की संख्या भी अधिक होती है। जब वे मिलनसार होते हैं तभी तो इनके मित्रों की संख्या भी अधिक होती है। जो कोई व्यक्ति मिलनसार नहीं होगा, एकांतवासी होगा, तो वह तो अकेला ही रहना पसंद करेगा, मित्र बनाएगा ही नहीं। और बनाएगा कैसे? उसका कोई मित्र भी तो नहीं बनना चाहेगा क्योंकि वह एकांतवासी है। आवश्यकता पड़ने पर इन्हें अपने मित्रों से सहयोग भी प्राप्त होता है। मिलनसार होने के कारण मित्रों की संख्या अधिक है और जब मित्रों की संख्या अधिक है तो जब भी इन्हें कोई आवश्यकता पड़ती है तो इन्हें अपने मित्रों से सहयोग भी प्राप्त हो जाता है, सहायता भी मिल जाती है। प्रायः इनका उठना बैठना स्वयं से निम्न वर्ग के लोगों के साथ रहता है और इन लोगों से विशेष सहयोग भी प्राप्त होता है। कौलव करण में जन्मे जातक स्वयं से निम्न वर्ग के लोगों के साथ ज़्यादा समय बिताते हैं और समय आने पर यही निम्न वर्ग के लोग इन्हें विशेष रूप से सहयोग प्रदान करते हैं। ऐसे जातक दूसरे जाति में विवाह के भी समर्थक होते हैं। कौलव करण में जन्मे जातक अपने से निम्न वर्ग के लोगों के साथ उठते बैठते भी हैं और दूसरी जाति में विवाह करने के भी समर्थक होते हैं। अपनी जाति का कोई मतलब नहीं, दूसरे की जाति में भी वे शादी कर सकते हैं। तैतिल करण, तैतिल चर करण है। इसका प्रतीक चिन्ह गधा है। इसे अशुभ फल देने वाला तथा सुप्त अवस्था का करण माना जाता है। तैतिल अशुभ फल देने वाला करण है। तैतिल करण में जन्म लेने वाले जातक आलसी किस्म के होते हैं। जिन भी जातकों का जन्म तैतिल करण में हुआ है वे जातक आलसी स्वभाव के होते हैं। आलसी होने के बाद भी जातक भाग्यशाली होते हैं, अपने जीवन में सुख समृद्धि प्राप्त करते हैं। ध्यान से समझिएगा, तैतिल करण में जन्म लेने वाले जातक आलसी स्वभाव के तो होते हैं, लेकिन इनका भाग्य ऐसा होता है कि आलसी होने के बाद भी ये लोग अपने जीवन में सुख समृद्धि अवश्य प्राप्त करते हैं। भाग्यशाली होने के कारण इस करण में जन्मे लोगों को पुरुषार्थ के अभाव में भी, पुरुषार्थ का अभाव क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि ये आलसी होते हैं।
आलसी लोग कभी काम नहीं करना चाहते, पुरुषार्थ नहीं होता है, तो पुरुषार्थ के अभाव में भी अपने सौभाग्य से धन प्राप्त करते हैं। आलसी हैं, पुरुषार्थ नहीं है, मेहनत नहीं करना चाहते, उसके बाद भी सौभाग्य से धन प्राप्त करते हैं। जब धन प्राप्त कर लिए तो सुख समृद्धि प्राप्त होगा ही होगा। जातक सभी से स्नेह भाव रखते हैं एवं अपने निकट जनों से भी सामान्यतः इन्हें प्रचुर मात्रा में स्नेह प्राप्त होता है। जातक सभी से स्नेह भाव रखते हैं, कभी किसी से द्वेष नहीं रखते हैं। दूसरी तरफ अपने निकट जनों से सामान्यतः इन्हें भी प्रचुर मात्रा में स्नेह प्राप्त होता है। जो भी इनके आसपास हैं, जो भी इनके इर्द गिर्द हैं, निकट जन हैं, स्वजनी हैं, रिश्तेदार हैं, मित्र हैं, सभी से इन्हें भी प्रचुर मात्रा में अर्थात बहुत अधिक मात्रा में स्नेह एवं प्रेम प्राप्त होता है। जातक मीठी वाणी का प्रयोग करने वाले एवं कार्यों के प्रति चतुर होते हैं। ध्यान से समझिएगा, जातक मीठी वाणी का प्रयोग करने वाले होते हैं, आलसी तो हैं और मीठी वाणी का प्रयोग करके ही अपने आप को भाग्यशाली बना डालते हैं। मीठा मीठा बोलते हैं, अपना काम निकाल लेते हैं और अपने कार्यों के प्रति चतुर होते हैं, बहुत ही चतुराई से काम निकाल लेते हैं। गर करण, गर चरकरण है, इसका प्रतीक चिन्ह हाथी है। इसे प्रौढ़ माना गया है तथा इसकी अवस्था बैठी हुई मानी गई है। गर करण में जन्म लेने वाले जातक सामाजिक मान सम्मान और प्रतिष्ठा प्राप्त करते हैं। जो भी जातक गर करण में जन्म ले लेते हैं उन्हें सामाजिक मान प्रतिष्ठा, मान सम्मान सब कुछ आसानी से प्राप्त होता है। सामान्यतः ऐसे जातक शांत स्वभाव के होते हैं, परंतु जब गुस्से में होते हैं तो किसी भी हद तक जा सकते हैं। ध्यान रखिएगा, सामान्यतः तो यह शांत स्वभाव के होते हैं, तो इनके शांत स्वभाव को देखकर आप इन्हें शांत मत समझ लीजिएगा। जब गुस्सा आ गया ना तो क्या कर बैठेंगे आपको भी नहीं पता, उन्हें भी नहीं पता। गर करण में जन्म लेने वाले लोग जीवन में कर्मवादी होते हैं। गर करण वाले जातक जीवन में कर्मवादी होते हैं, अर्थात कर्म करना जानते हैं, कार्य करना जानते हैं, कार्य के प्रति ईमानदार होते हैं। अपने जीवन काल में कर्म सिद्धांत को ही मान्यता देते हैं, भाग्य को कम मानते हैं। यह बात ध्यान रखिएगा कि ऐसे लोग भाग्य को कम मानते हैं, कर्म को ज़्यादा मानते हैं। तो अपने जीवन काल में कर्म सिद्धांत को ही मान्यता देते हैं। गीता में भी यही कहा गया है कि कर्म ही प्रधान है, कर्म करो, फल की इच्छा मत करो, भगवान को जो समझ में आएगा वो देंगे। तो ऐसे जातक भी कर्म सिद्धांत को ही मान्यता देते हैं, काम करते रहो, फल की चिंता मत करो। कृषि एवं भूमि से जुड़ी वस्तुओं के व्यापार से लाभ प्राप्त करते हैं। खेती किसानी से लाभ प्राप्त कर लेंगे। भूमि से जुड़ी वस्तुओं के व्यापार से, भूमि से जुड़ी हुई वस्तु क्या होती है? खनिज पदार्थ हो सकता है, अनाज हो सकता है, इस तरह के व्यापार से ये लोग लाभ प्राप्त करते हैं। साथ ही साथ कृषि से संबंधित कार्यों में भी इन्हें लाभ प्राप्त होता है। अपने जीवन में सभी प्रकार की अभिलाषाओं को अपने श्रम से पूर्ण करने में सक्षम होते हैं। इनके जीवन में जो भी अभिलाषाएं होती हैं, जो भी इच्छाएं होती हैं, अपने श्रम से, अपने मेहनत से, अपने परिश्रम से पूर्ण करने में सक्षम होते हैं। जो भी इनको इच्छा होती है कि यह हमारे पास होना चाहिए, उसके लिए भरपूर प्रयास करते हैं, उसके लिए परिश्रम करते हैं, मेहनत करते हैं और उसे प्राप्त करने में पूर्ण सक्षम होते हैं, अर्थात उस अभिलाषा को पूर्ण अवश्य करते हैं। श्रम एवं वैज्ञानिक सोच इनके प्रमुख जीवन सिद्धांत होते हैं। मेहनत करना, परिश्रम करना और दूसरा वैज्ञानिक सोच, मतलब इनका सोच बहुत अलग सा होगा, सामान्य सोच से ऊपर उठ करके होगा, वैज्ञानिक सोच होगा। और यही दोनों इनके जीवन के सिद्धांत होते हैं। कुछ नया करने की सोचेंगे, सदैव इनके मन में कोई न कोई कल्पना उत्पन्न होती रहेगी और उस कल्पना को साकार करने के लिए मेहनत भी करते हैं, परिश्रम भी करते हैं। इसलिए श्रम एवं वैज्ञानिक सोच इनके जीवन का प्रमुख सिद्धांत हो जाता है। गरकर्ण में जन्मे जातक अपने जीवन काल में अधिकांशतः अपने परिवार से दूर रहकर जीवन व्यतीत करते हैं। सीधी सी बात है, मेहनती होते हैं। कहीं पता चला व्यापार के लिए निकल गए तो बहुत लंबे समय तक के लिए निकल गए। कभी-कभी यह स्थिति होती है कि नौकरी पेशे में आ गए, नौकरी पेशे में ट्रांसफ़र हो रहा है, इधर हो रहा है, उधर हो रहा है, माँ बाप गांव में पड़े हुए हैं, जो पुश्तैनी मकान है वहाँ पर माँ बाप हैं, परिवार वाले हैं, लेकिन ये ट्रांसफ़र के चक्कर में कभी इस शहर कभी उस शहर घूम रहे हैं। यही बात होती है कि परिवार से दूर रहकर जीवन व्यतीत करते हैं। गरकर्ण में जन्म लेने वाले जातक यांत्रिकी एवं गणित का ज्ञान रखते हैं। गरकर्ण में जो भी जातक जन्म लिए हुए हैं उनके दिमाग में यांत्रिकी एवं गणित का बहुत बड़ा खजाना होता है भैया। यांत्रिकी एवं गणित का ज्ञान सर्वश्रेष्ठ होता है। वणिज करण, वणिज चर करण है। इसका प्रतीक गौ माता को माना गया है तथा इसकी अवस्था बैठी हुई मानी गई है। वणिज करण एक शुभ एवं लाभप्रद करण है। वणिज करण शुभ फलदायक है, लाभ देने वाला करण है। वणिज करण में जन्म लेने वाले जातक तीव्र बुद्धि से युक्त, व्यापारिक एवं व्यावसायिक कार्यों में रुचि लेने वाले एवं व्यवसाय और व्यापार से ही लाभ की प्राप्ति करने वाले होते हैं।
विदेश यात्रा एवं विदेश से जुड़े व्यापार से लाभ प्राप्त करने वाले होते हैं। ध्यान से समझिएगा, वणिज करण में जन्म लेने वाले जातक वणिक पुत्र कहें, वाणिज्यिक विभाग कहें या वणिज करण कहें, मिलता जुलता शब्द लग रहा है भैया। तो वणिज करण में जन्म लेने वाले जातक तीव्र बुद्धि से युक्त होते हैं। व्यापारिक एवं व्यावसायिक कार्यों में रुचि लेने वाले, ध्यान से समझिएगा, तीव्र बुद्धि है तभी व्यापार और व्यवसाय कर पाएंगे एवं व्यवसाय और व्यापार से ही लाभ की प्राप्ति करने वाले होते हैं। तीव्र बुद्धि होती है, व्यापार में खूब दिमाग लगाते हैं और व्यापार व्यवसाय से ही लाभ की प्राप्ति करते हैं। दूसरी बात, विदेश यात्रा एवं विदेश से जुड़े व्यापार से लाभ प्राप्त करने वाले होते हैं। विदेश यात्रा करना, विदेश से जुड़े व्यापार करना, विदेशियों से संबंध रखना, ये छोटी मोटी बात नहीं है, तीव्र बुद्धि वाले ही कर सकते हैं। वणिज करण में जन्मे लोग अपने जीवन में नौकरी की अपेक्षा व्यापारिक गतिविधियों को ही अधिक महत्व देते हैं। वणिज करण में जिन लोगों का जन्म हुआ है, नौकरी के प्रति उनका रुझान देखने को नहीं मिलता है। नौकरी के प्रति कोई विशेष रुचि दिखाई नहीं देती है। नौकरी की अपेक्षा व्यापारिक गतिविधियों को ही अधिक महत्व देते हैं। उनके जीवन काल में देखेंगे तो बिजनेस की ओर वे ज़्यादा भागने का प्रयास करते हैं। नौकरी के क्षेत्र में उनका कोई महत्व होता ही नहीं है, नौकरी की ओर ध्यान ही नहीं देते हैं। ये व्यापार से जुड़ा ज्ञान स्वतः ही एवं सहज रूप से ही प्राप्त कर लेते हैं। वणिज करण में जन्मे जातक व्यापार के प्रति विशेष रुचि रखते हैं और अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए तरह-तरह के दिमाग भी लगाते रहते हैं। बुद्धि तो तीव्र है ही, तो दिमाग लगाएंगे ही। बुद्धि तीव्र है तो मन मस्तिष्क में ज्ञान भी उत्पन्न होगा। व्यापार से जुड़ा ज्ञान स्वतः ही इनके दिमाग में उत्पन्न होने लगता है, सहज रूप से ही प्राप्त कर लेते हैं। बहुत ही आसानी से इन्हें व्यापार से संबंधित ज्ञान प्राप्त हो जाता है। एक अन्य मतानुसार वणिज करण में जन्म लेने वाले जातक या जातिका विपरीत लिंग के प्रति अधिक आसक्त रहते हैं, लेकिन मैं श्योर नहीं हूं। यहां पर फिर से वही बात लिख के रखा हूं कि एक अन्य मत के अनुसार एक पुस्तक मिल गई मुझे जिसमें यह लिखा हुआ है, लेकिन मैं इस पर श्योर नहीं हूं। उस पुस्तक पर मिल गया इसलिए मैं जोड़ लिया था, क्योंकि महर्षि पाराशर की पुस्तक पर ऐसी लाइन नहीं लिखी हुई है। महर्षि पाराशर की पुस्तक पर यहीं तक है। विष्टिकरण अर्थात भद्रा, विष्टिचर करण है, इसका प्रतीक मुर्गी को माना गया है। इसे मध्यम फल देने वाला एवं बैठी हुई स्थिति का करण माना जाता है। इसे मध्यम फल देने वाला कहा गया है। विष्टिकरण में कोई शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। विष्टिकरण ही भद्रा है और भद्रा के समय कोई शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। विष्टिकरण में जन्म लेने वाले लोग समाज द्वारा अस्वीकृत कार्यों के प्रति अधिक रुचि लेते हैं। विष्टिकरण में जन्मे लोग समाज द्वारा अस्वीकृत, अर्थात जो समाज में स्वीकारणीय कार्य नहीं होता है, ऐसे कार्यों के प्रति इनका रुझान अधिक दिखाई देता है, ऐसे कार्यों के प्रति इनकी रुचि अधिक होती है। असामाजिक कार्यों के प्रति झुकाव के कारण इन्हें जीवन में कई बार मान सम्मान में कमी एवं अपमान का सामना करना पड़ता है। देखिए, समाज द्वारा अस्वीकृत कार्यों के प्रति अधिक रुचि लेते हैं, जिसके कारण समाज से इनका मान सम्मान खराब होने लगता है। कई बार अपमान का सामना करना पड़ता है। यदि गलत काम कर रहे हैं तो समाज के द्वारा अपमानित होंगे ही, समाज में इनका मान सम्मान समाप्त हो ही जाएगा। इसलिए इनके जीवन में कई बार मान सम्मान की कमी आती है, अपमान का भी सामना करना पड़ जाता है। विष्टिकरण में जन्मे जातकों का व्यवहार एवं आचरण सामान्यतः संशयपूर्ण ही होता है। विष्टिकरण में जो भी जातक जन्म लिए होते हैं उनका व्यवहार एवं आचरण ठीक से समझ पाना संभव नहीं है। आप यह नहीं कह सकते कि यह हमारे लिए कोई अच्छा काम करेगा। संशयपूर्ण होता है, संदेहास्पद होता है, सदैव शंका की दृष्टि से देखे जाएंगे। व्यक्ति विपरीत लिंग के प्रति अधिक आकृष्ट होते हैं एवं इन विषयों में दुराचारी और स्वच्छंद प्रवृत्ति के भी देखे जाते हैं, चाहे महिला हो चाहे पुरुष हो। विपरीत लिंग के प्रति अधिक आकृष्ट होंगे, उनका झुकाव उधर अधिक होगा। इन विषयों में दुराचारी भी हो सकते हैं, कुछ न कुछ अनर्थ कर बैठेंगे और स्वच्छंद प्रवृत्ति के भी देखे जाते हैं। धन के प्रति लालच एवं अति महत्वाकांक्षी होते हैं। धन के प्रति सदैव इनके मन में लालच बना रहता है। साथ ही साथ ये बहुत ही अधिक महत्वाकांक्षी होते हैं। यह भी प्राप्त हो जाए, वह भी प्राप्त हो जाए, इससे भी अच्छा प्राप्त हो जाए, और जब वह प्राप्त हो गया तो फिर इससे भी अच्छा प्राप्त हो जाए, ऐसा इनके दिमाग में सदैव घूमता रहता है। ऐसे लोग पाप कर्म में लिप्त होते हैं। लड़ाई झगड़ा, चोरी डकैती जैसे कार्य में इन्हें सफलता भी प्राप्त होती है। सदैव पाप कर्मों में लिप्त होंगे। और पाप कर्म क्या होता है? मारपीट, लड़ाई झगड़ा, अनर्गल बातें करना, दुराचार करना, चोरी डकैती करना, ये सब तो पाप कर्म ही हैं और इसमें इन्हें सफलता भी प्राप्त होती है। कहीं लड़ाई झगड़ा करने गए ना तो दुश्मन के ऊपर हावी हो जाएंगे, चोरी डकैती करने गए तो बड़े आराम से चोरी करके आ जाएंगे और पता भी नहीं चलेगा।
इनकी प्रवृत्ति तामसिक होती है और इससे संबंधित कार्य में इनकी सक्रियता अधिक होती है। तामसिक प्रवृत्ति मतलब नशाखोरी, उटपटांग हरकत, और इससे संबंधित कार्य में इनकी सक्रियता अधिक होती है। उधर इनका रुझान अधिक होता है, तामसिक चीज़ों में रुझान अधिक देखने को मिलता है। विष्टिकरण में जन्मे लोग औषधि निर्माण एवं चिकित्सा आदि से जुड़े कार्यों में धन एवं मान सम्मान की प्राप्ति करते हैं। विष्टिकरण में जिन जातकों का जन्म हुआ है वे औषधि निर्माण में, चिकित्सा आदि से जुड़े कार्यों में धन एवं मान सम्मान प्राप्त करते हैं। औषधि निर्माण का कारखाना खोल लेंगे। चिकित्सा आदि से जुड़े कार्य, चिकित्सा के क्षेत्र में तो बहुत सारे कार्य होते हैं, वहीं कुछ ऐसा काम करने लगे कि उससे धन एवं मान सम्मान की प्राप्ति होने लगती है। शत्रु से प्रतिशोध लेने के लिए बुरे से बुरा निर्णय लेने में भी संकोच नहीं करते हैं। यदि किसी से शत्रुता कर लिए और उससे बदला लेना हो, उससे प्रतिशोध लेना हो, तो बुरे से बुरा निर्णय लेने में भी संकोच नहीं करते हैं। यदि उसका मर्डर करना है तो कर सकते हैं, उसका गला दबाना है तो दबा सकते हैं। चाहे कैसा भी बुरा काम हो, उस काम को करने के लिए थोड़ा सा भी संकोच नहीं करते हैं। सामान्यतः विष्टिकरण में जन्मे जातक समाज का विरोध करने में अग्रणी, स्वच्छंद प्रवृत्ति के स्वामी, अपने आसपास के लोगों से सम्मान प्राप्त करने के इच्छुक अर्थात चापलूसी करना पसंद करते हैं। जो भी जातक विष्टिकरण में जन्म लिए हैं समाज का विरोध करने में अग्रणी होंगे। यदि समाज में कोई काम हो रहा है, उसका विरोध करना है तो विष्टिकरण वालों को देखेंगे सबसे आगे आगे कूदेंगे। स्वच्छंद प्रवृत्ति के स्वामी होते हैं, अपने आसपास के लोगों से मान सम्मान प्राप्त करने के इच्छुक होते हैं। अपने आसपास के लोगों से मान सम्मान प्राप्त करने के जब इच्छुक हुए तो चापलूसी करना पसंद करते हैं। भाई सामने वाले के पास जाएंगे, खूब मीठी मीठी बात करेंगे, उसके पक्ष की बात करेंगे, वह भी अपनी तारीफ सुन करके खुश हो गया, और जब तारीफ सुन करके खुश हो गया तो मान सम्मान देने लगा। शकुनीकरण, शकुनी स्थिरकरण है, इसका प्रतीक कोई भी पक्षी है। शकुनीकरण की अवस्था ऊर्ध्वमुखी है, अर्थात ऊपर की ओर मुख किए हुए अवस्था में है, फिर भी इसे सामान्य फल देने वाला करण माना जाता है, अशुभ फल नहीं देता है। शकुनीकरण में जन्मे जातक विवादों को सुलझाने में कुशल, अत्यधिक बुद्धिमान एवं स्वयं के सहज प्राप्त ज्ञान से शुभ एवं अशुभ समय के भी ज्ञाता होते हैं। शकुनीकरण में जो भी जातक जन्म लिए हुए होते हैं विवादों को सुलझाने में कुशल होते हैं। आस पड़ोस में यदि कहीं झगड़ा हो रहा है, जब ये पहुंचते हैं तो बहुत ही आसानी से उस झगड़े को शांत कर देते हैं। अत्यधिक बुद्धिमान होते हैं एवं स्वयं के सहज प्राप्त ज्ञान से शुभ एवं अशुभ समय के भी ज्ञाता होते हैं। इनके मन मस्तिष्क में कोई न कोई ऐसा ज्ञान होता है जिस ज्ञान के माध्यम से ये लोग शुभ एवं अशुभ समय के भी ज्ञाता होते हैं। कब शुभ समय आने वाला है, कब अशुभ समय आने वाला है, यह भी ये लोग बता देते हैं। इन जातकों को कालज्ञ भी कहा जा सकता है। भाई शुभ अशुभ समय के ज्ञाता होते हैं तो कालज्ञ भी कहा जा सकता है, अर्थात जो अपने सहज ज्ञान से अच्छे व बुरे को पहचानने में सक्षम होते हैं। शकुनीकरण में जन्मे जातक सदैव किसी न किसी प्रकार से कर्मशील रहते हैं, कभी ये खाली नहीं बैठना पसंद करते हैं, सदैव काम करना पसंद करते हैं। समय का सदुपयोग करना इन्हें भली भांति आता है। समय का उपयोग कैसे किया जाना चाहिए, इनसे अच्छा कोई और समझ ही नहीं सकता है। समय का सदुपयोग करना इन्हें भली भांति आता है। स्वतंत्र विचार के होते हैं, इस कारण अपने लोगों से विरोध का सामना करना पड़ता है। इनकी विचारधारा स्वतंत्र होती है, जिससे इनके अपने लोग ही इनका विरोध करने लगते हैं, अपने लोगों से ही विरोध का सामना करना पड़ जाता है। शकुनीकरण में जन्मे जातकों को औषधि निर्माण का ज्ञान होता है एवं चिकित्सा क्षेत्र में कार्य कर लाभ प्राप्त कर सकते हैं। शकुनीकरण में जो भी जातक जन्म लेते हैं उन्हें औषधि निर्माण का विशेष ज्ञान होता है और इस ज्ञान का उपयोग करके चिकित्सा के क्षेत्र में कार्य करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। सीधी सी बात है, जब औषधि निर्माण कर रहे हैं तो चिकित्सा का ही तो क्षेत्र हुआ। औषधि निर्माण करेंगे, दवाइयाँ बनाएंगे, तभी तो डॉक्टर इनकी दवाइयों को लिखेगा। यह चिकित्सा का ही क्षेत्र हुआ और चिकित्सा के क्षेत्र में कार्य करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। एक अन्य मत के अनुसार शकुनीकरण में जन्मे लोग अपने सहज ज्ञान एवं बौद्धिक क्षमता का दुरुपयोग धन एवं मान सम्मान आदि की प्राप्ति के प्रयोग के लिए करते हैं। ऐसी स्थिति में इन्हें अपने जीवन की तमाम अभिलाषाओं को प्राप्त करने के लिए कई बार बहुत विकट परिस्थितियों एवं अनायास संघर्ष का सामना करना पड़ता है। ध्यान से समझिएगा इस बात को, पराशर मत के बाहर का मत है, एक अन्य मत लिखा हुआ है। इस मत के अनुसार पर शकुनीकरण में जन्मे लोग अपने सहज ज्ञान एवं बौद्धिक क्षमता का दुरुपयोग धन एवं मान सम्मान प्राप्त करने के लिए करने लगते हैं। ऐसी स्थिति में इन्हें अपने जीवन की तमाम अभिलाषाओं को प्राप्त करने के लिए कई बार बहुत विकट परिस्थितियों अर्थात संकट की घड़ी आ जाने वाली स्थिति बनती है। विकट परिस्थितियों एवं अनायास संघर्ष का सामना करना पड़ जाता है। अपनी अभिलाषाएं प्राप्त करने के लिए अपनी बौद्धिक क्षमता का दुरुपयोग करने लगते हैं। ऐसी स्थिति में इनके जीवन में संघर्ष आने लगते हैं। कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को शकुनीकरण होने पर युद्ध संबंधी कार्य, स्वास्थ्य लाभ की इच्छा से औषधि सेवन एवं शत्रुओं के विरुद्ध सभी कार्य श्रेष्ठ होते हैं। कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को शकुनीकरण होता है। ऐसी स्थिति में युद्ध से संबंधित कोई भी कार्य कर लीजिए, हथियार खरीद लीजिए, युद्ध के मैदान में कूद पड़िए। स्वास्थ्य लाभ की इच्छा से औषधि सेवन, यदि आप बीमार हैं, स्वास्थ्य लाभ चाहते हैं, इलाज कराना चाहते हैं तो दवाई अवश्य लीजिए। शत्रुओं के विरुद्ध सभी कार्य श्रेष्ठ रहते हैं। शत्रुओं के विरुद्ध क्या-क्या कार्य हो सकते हैं? केस मुकदमा करना हो, उनके साथ युद्ध करना हो, उनको परास्त करना हो, तो शकुनीकरण श्रेष्ठ होता है। चतुष्पदकरण, चतुष्पद स्थिरकरण है। प्रतीक चार पैर वाला पशु है। इसका फल सामान्य तथा अवस्था सुप्त मानी जाती है। इससे सामान्य फल की प्राप्ति होती है और अवस्था सुप्त है अर्थात सोई हुई अवस्था में है। शुभ संस्कारों से युक्त, धर्म कर्म आदि के प्रति आस्थावान, सर्वशास्त्र विशारद अर्थात ज्ञान की कई विधाओं में पारंगत होते हैं। शुभ संस्कारों से युक्त होते हैं, संस्कार की कमी नहीं होती है। धर्म कर्म आदि के प्रति आस्थावान होते हैं। जहां कहीं भी धर्म पूजा पाठ हो रहा हो वहां अवश्य जाते हैं, उसके प्रति विशेष आस्था होती है। सर्वशास्त्र विशारद होते हैं, शास्त्र संबंधी ज्ञान होता है अर्थात ज्ञान की कई विधाओं में पारंगत होते हैं। ज्ञान की कई विधाएं इनके मन मस्तिष्क में बैठी हुई होती हैं। गुरुजनों एवं श्रेष्ठ जनों के ज्ञान एवं अनुभव से लाभ प्राप्त करते हैं। गुरुजनों के अनुभव से लाभ प्राप्त करते हैं और अपने से जो श्रेष्ठ लोग होते हैं उनके भी ज्ञान एवं अनुभव का लाभ प्राप्त करते हैं। उनके ज्ञान एवं अनुभव से जानकारी खोज खोज करके, जानकारी जुटा जुटा करके अपने जीवन पर उतारते हैं और उससे लाभ की प्राप्ति होती है। भाग्य का साथ होने से इन्हें धन, ज्ञान एवं यश सहजता से प्राप्त होता है। भाग्यशाली होते हैं। भाग्यशाली होने के कारण इन्हें धन हुआ, ज्ञान हुआ एवं यश, मान, सम्मान बहुत ही सहजता से, बहुत ही आसानी से प्राप्त होती है। चतुष्पद करण में जन्मे जातकों की बुद्धि तीव्र होती है, तेज होती है, परंतु इन्हें इनकी बुद्धि का एहसास कराना पड़ता है। चतुष्पद करण में जन्मे जातकों की बुद्धि बहुत तीव्र होती है, परंतु समय से अपनी बुद्धि का उपयोग नहीं कर पाते हैं। ऐसी स्थिति में इनकी बुद्धि का इन्हें एहसास दिलाना पड़ता है, इनको याद दिलाना पड़ता है कि आप इतने ज्ञानवान हैं। हनुमान जी को याद कीजिए, समुद्र के पास पहुंच गए, उस पार जाने की तो क्षमता थी लेकिन याद ही नहीं था। जब उन्हें याद दिलाया गया, याद आया तो समुद्र के इस पार से उस पार लांग गए। वही कहानी इन लोग के साथ भी है। चतुष्पद करण में जन्मे जातकों को उनकी बुद्धि के बारे में उन्हें ही एहसास दिलाना पड़ता है, तब वे बुद्धि वाला काम बहुत ही आसानी से कर बैठते हैं। एक जगह स्थिर हो गए तो वे वहीं की होकर रह जाते हैं। यदि ये कहीं बैठ गए, एक जगह स्थिर हो गए तो वहां से उठकर जाना नहीं चाहते हैं। इन्हें सभी प्रकार के खाना पसंद है, खाना चाहे जैसा भी हो, जो भी मिल जाए, सभी प्रकार के खाना पसंद है। कभी खाने पीने में टाल मटोल आनाकानी नहीं करते हैं। ये झगड़ालू प्रवृत्ति के होते हैं, परंतु ईमानदार भी होते हैं। चतुष्पद करण में जन्मे जातक झगड़ालू होते हैं, बात बात में झगड़ा कर लेते हैं, परंतु ईमानदार होते हैं, कभी बेईमानी नहीं करते। अगर झगड़ा भी कर रहे हैं ना तो ईमानदारी से झगड़ा करेंगे और ईमानदारी के लिए ही झगड़ा करेंगे, न तो बेईमानी से झगड़ा करेंगे और न बेईमानी के पक्ष में बात करेंगे। चतुष्पद करण में जन्मे जातक चतुष्पद अर्थात चार पैरों वाले जानवरों एवं सभी पालतू जीव जंतुओं से सुख प्राप्त करते हैं। चतुष्पद करण में जो भी जातक जन्म ले लेते हैं वे चतुष्पद अर्थात चार पैरों वाले जानवरों एवं सभी पालतू जीव जंतुओं से सुख प्राप्त करते हैं, उनका लाभ प्राप्त करते हैं। इन्हें एक से अधिक वाहनों का सुख भी प्राप्त होता है। इनके पास एक से अधिक वाहन एक साथ में एक समय में होते हैं, जिसका वे समुचित लाभ उठाते हैं, समुचित सुख प्राप्त करते हैं। चतुष्पद करण में जन्मे जातक कृषि कार्यों एवं व्यापार से भी लाभ प्राप्त करते हैं। कृषि कार्य करके भी लाभ कमा लेंगे, व्यापार करके भी लाभ प्राप्त कर लेंगे। ऐसा नहीं है कि वो कृषि ही कृषि करेंगे, व्यापार ही व्यापार करेंगे। कृषि और व्यापार दोनों से ये लोग लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इस करण में जन्मे लोग सामान्यतः आलसी न होकर परिश्रमी होते हैं। चतुष्पद करण में जो भी जातक जन्म लिए हुए होते हैं वे आलसी नहीं होते हैं, बहुत मेहनती होते हैं, परिश्रमी होते हैं, परिश्रम के दम पर ही आगे बढ़ते हैं। अमावस्या को चतुष्पद करण होने पर तंत्र शास्त्रों के ज्ञाता तामसिक एवं तंत्र की मारण कर्म पद्धति का प्रयोग भी करते हैं। चतुष्पद करण अमावस्या को होता है और जिस भी जातक का जन्म चतुष्पद करण में हुआ है, समझ लीजिए उसका जन्म अमावस्या को हुआ है। ऐसे जातक तंत्र शास्त्रों के ज्ञाता होते हैं। तामसिक एवं तंत्र की मारण कर्म पद्धति का प्रयोग भी करते हैं।
किसी को मारना हो यह प्रयोग भी कर देते हैं। चतुष्पद करण में चार पैरों वाले पशुओं से जुड़े सभी कार्य शुभ एवं मान्य हैं। चतुष्पद करण में चार पैरों वाले पशुओं से जुड़े सभी कार्य, चार पैरों वाले पशुओं से जुड़े सभी कार्य क्या-क्या हो सकते हैं? खेती करने में बैल लगते हैं, भैंसे भी लगते हैं, डेयरी फार्म चलाने के लिए गाय भी लगती हैं, भैंस भी लगती हैं, बकरियों का भी पालन होता है। चार पैरों वाले पशुओं से जुड़े जो भी काम करें सभी शुभ होते हैं, सभी मान्य हैं। नागकरण, नाग स्थिर करण है। इसका प्रतीक नाग या सर्प को माना गया है। नाग नाम से ही समझ में आ रहा है कि सांप ही है, तो इसका प्रतीक नाग को या सर्प को माना गया है। इसका फल सामान्य तथा इसकी अवस्था सुप्त मानी गई है। इससे न तो अशुभ फल प्राप्त होगा और न ही शुभ फल प्राप्त होगा। इसका फल सामान्य होगा और इसकी अवस्था सुप्त मानी गई है, अर्थात सोई हुई अवस्था में है। नागकरण में जन्मे जातक धातुओं का विशेष ज्ञान रखने वाले अर्थात धातु विज्ञान के विषय में जानकारी रखने वाले होते हैं। नागकरण में जिन जातकों का जन्म हुआ रहता है धातु से संबंधित विशेष ज्ञान रखते हैं, धातु विज्ञान के विषय में जानकारी रखने वाले होते हैं। जलीय क्षेत्रों से लाभ प्राप्त करने वाले, कर्म पर अधिक विश्वास रखने वाले अर्थात कर्म सिद्धांत को भाग्य की अपेक्षा अधिक मानते हैं। जलीय क्षेत्रों से लाभ प्राप्त करते हैं अर्थात जल से संबंधित जो भी कार्य हो उससे लाभ प्राप्त करते हैं। इसके अलावा कर्म पर अधिक विश्वास रखने वाले, कर्म पर अधिक विश्वास रखते हैं, कर्म सिद्धांत को भाग्य की अपेक्षा अधिक मानते हैं। ये भाग्य के ऊपर भरोसा नहीं करते हैं, अपने कर्मों के ऊपर, अपने बाजुओं के ऊपर, अपने बाहुबल के ऊपर विश्वास रखते हैं। जीवन में स्वयं के श्रम से विशेष लाभ प्राप्त करते हैं। जीवन में स्वयं के श्रम से, अपनी मेहनत से अपना मुकाम हासिल करते हैं। जीवन संघर्ष एवं विकट परिस्थितियों से भरा होता है एवं इन्हें अपने अभिष्ट कार्यों में सफलता हेतु अधिक समय लगता है। नागकरण में जन्मे जातकों के जीवन में संघर्ष एवं विकट परिस्थितियां बार-बार आती रहती हैं एवं इन्हें अपने अभिष्ट कार्यों में, अपने इच्छित कार्यों में सफलता हेतु अधिक समय लगता है। आसानी से इन्हें सफलता प्राप्त नहीं होती है, लेकिन ये कभी भी भाग्य के सहारे नहीं बैठते हैं, अपने कर्म के साथ आगे बढ़ते जाते हैं और सफलता प्राप्त करते हैं। भले ही समय अधिक लगे लेकिन सफलता अवश्य प्राप्त होती है। नागकरण वाले जातक मन एवं नेत्रों से चंचल प्रवृत्ति के होते हैं एवं स्थिरता के अभाव में सफलता मिलना अधिक दुष्कर होता है।
नागकरण वाले जातक मन एवं नेत्रों से चंचल प्रवृत्ति के होते हैं। मन भी चंचल होता है, नेत्र भी इनके चंचल होते हैं। स्थिरता का अभाव होता है। स्थिरता के अभाव में सफलता मिलना अधिक दुष्कर हो जाता है। यदि स्थिर नहीं है, स्थिरता नहीं है इनके मन मस्तिष्क में, तो कोई भी सफलता आसानी से प्राप्त नहीं होती है। पता चला काम कर रहे हैं, कर रहे हैं, मन भटक गया, काम छोड़ दिए, कैसे सफल होंगे? नागकरण में जन्मे जातक गुप्त रूप से कार्य करना पसंद करते हैं। किसी को बताते नहीं हैं अपने काम के बारे में, गुप्त रूप से कुछ भी चुपचाप काम करके निकल जाते हैं। इनके पास रूप बदलने की विशेष कला मौजूद होती है। रूप बदलने की विशेष कला, पहले वाले रूप बदलने अलग होते थे कि एक कन्या आई, शूर्पणखा आई आकाश मार्ग से राक्षसी, और भगवान श्री रामचंद्र जी के सामने आकर के एक सुंदर कन्या के रूप में प्रकट हो गई। ऐसा रूप बदलना सबके वश में नहीं है भैया, और वर्तमान में तो बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन वेशभूषा बार बार ये बदलते रहते हैं। ऐसे जातक स्वाभिमानी होते हैं, कभी भी अपने स्वाभिमान से समझौता नहीं करते हैं। नागकरण में जन्मे जातक स्वाभिमानी होते हैं, अपने मान सम्मान का विशेष ख्याल रखते हैं। कभी भी अपने स्वाभिमान, अपने मान सम्मान से कभी कोई समझौता नहीं कर सकते हैं। सामान्यतः किसी को परेशान भी नहीं करते, परंतु यदि कोई इन्हें परेशान करे तो छोड़ते भी नहीं हैं। सबसे पहले तो यह देखें कि जो भी जातक नागकरण वाले होते हैं कभी किसी को परेशान नहीं करते हैं, अपने रास्ते गए अपने रास्ते आए। परंतु यदि कोई इन्हें परेशान करे तो छोड़ते भी नहीं हैं। आप एक उदाहरण सांप को ही ले लीजिए। सांप को जब तक आप छेड़ेंगे नहीं तब तक वह चलता जाएगा, जब तक उसके ऊपर आप पैर नहीं रखेंगे तब तक काटेगा नहीं। लेकिन यदि आप उसके ऊपर पैर रख दिए ना, उसको तकलीफ हुआ तो पलट के काटेगा जरूर, फिर आपको छोड़ने वाला नहीं है। वही गुण इनके अंदर भी होता है। नागकरण का प्रयोग प्रायः गारुणी विद्या, गारुणी विद्या अर्थात विषहर विद्या, जहर हटाने वाली विद्या का ज्ञान रखने वाले लोग करते हैं। नागकरण का समय जब आता है उस समय जिन लोगों को जहर हटाने की कला हो, विषहर विद्या हो, उस ज्ञान का विशेष उपयोग करते हैं। नागकरण की समय अवधि में किसी भी नवीन कार्य का आरंभ नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह करण नए कार्यों का आरंभ करने के लिए शुभ एवं मान्य नहीं है। नागकरण किसी भी नए काम को प्रारंभ करने के लिए शुभ नहीं है, मान्य नहीं है। जब किसी नवीन कार्य को करने के लिए नागकरण शुभ नहीं है तो सीधी सी बात है कि कोई भी नवीन कार्य आरंभ नहीं करना चाहिए। जब नागकरण चल रहा हो उस समय कोई भी नया काम शुरू नहीं करना चाहिए।
किंस्तुघ्न करण। किंस्तुघ्न स्थिर करण है। इसके प्रतीक कृमि, कीट और कीड़े माने जाते हैं। किंस्तुघ्न स्थिर करण है। इसके प्रतीक के रूप में कृमि हो, कीट हो, कीड़े हो, ये सब इसके प्रतीक माने जाते हैं। इसका फल सामान्य है तथा इसकी अवस्था ऊर्ध्वमुखी मानी जाती है। ऊर्ध्वमुखी अर्थात ऊपर की ओर मुख किए हुए अवस्था में है और इसका फल सामान्य होता है, न तो अशुभ होता है, न तो बहुत अधिक शुभ ही होता है। किंस्तुघ्न करण में जन्मे जातक सदैव शुभ कार्यों को करने वाले, श्रेष्ठ ज्ञान प्राप्त करने वाले, श्रम से जीवन लक्ष्यों को प्राप्त करने वाले एवं सुखी जीवन जीने वाले होते हैं। किंस्तुघ्न करण में जन्मे जातकों को ध्यान से देखिएगा तो सदैव शुभ कार्यों को करने वाले होते हैं, कभी गलत काम नहीं करते हैं। श्रेष्ठ ज्ञान प्राप्त करने वाले होते हैं। इनके ज्ञान का स्तर अलग होता है, गलत ज्ञान कभी भी अपने अंदर समावेश होने ही नहीं देते हैं। श्रम से जीवन लक्ष्यों को प्राप्त करने वाले होते हैं, मेहनत करके अपने जीवन के लक्ष्यों तक पहुंचते हैं एवं सुखी जीवन जीने वाले होते हैं। सीधी सी बात है, यहाँ पर देखिए, शुभ कार्य करने वाले होते हैं, श्रेष्ठ ज्ञान को प्राप्त करने वाले होते हैं, श्रम से जीवन के लक्ष्यों को प्राप्त करने वाले होते हैं। जब ये सब कुछ है तो सीधी सी बात समझिए, शुभ कार्य करने वाले हैं, श्रेष्ठ ज्ञान प्राप्त करने वाले और श्रम से जीवन लक्ष्यों को जब प्राप्त करते हैं तो स्वयं के श्रम से जब कोई लक्ष्य प्राप्त होता है तो उसका सुख, उसका आनंद कुछ अलग ही होता है। मौसम एवं दुष्कर परिस्थितियों के प्रति सहनशीलता का अभाव भी इनमें दृष्टिगत होता है। जब भी मौसम परिवर्तित होता है तो इनकी सहनशीलता कमजोर हो जाती है, बीमार हो जाते हैं। दुष्कर परिस्थितियों दुष्कर परिस्थितियों का मतलब होता है जब कभी कोई विपरीत परिस्थिति आती है तो वे घबरा जाते हैं। यह दोनों लक्षण इनमें दृष्टिगत होता है, दिखाई देता है। जातक श्रेष्ठ भाग्यशाली होते हैं एवं भाग्यवश समस्त कार्यों में उन्नति प्राप्त करते हुए सभी प्रकार के लौकिक सुख प्राप्त करते हैं। जातक श्रेष्ठ भाग्यशाली होते हैं, उत्तम भाग्य होता है इनका, एवं भाग्यवश समस्त कार्यों में उन्नति प्राप्त करते हुए सभी प्रकार के लौकिक सुख प्राप्त करते हैं। देखिए, श्रम से जीवन लक्ष्यों को प्राप्त करने वाले होते हैं, लेकिन यह आवश्यक नहीं है कि श्रम से ही सब कुछ संभव हो जाए। जब तक भाग्य साथ नहीं देगा, आप कितना भी मेहनत करें, कुछ भी नहीं होने वाला है। भाग्यवश समस्त कार्यों में उन्नति प्राप्त करते हैं। इनका भाग्य ऐसा होता है कि समस्त कार्यों में उन्नति प्राप्त करते हैं और सभी प्रकार के लौकिक सुख प्राप्त करते हैं।
किंस्तुघ्न करण में जन्मे जातक अपने वंश, विशेषतः पितृवंश को सुरक्षा एवं संरक्षण प्रदान करने वाले होते हैं। जो भी किंस्तुघ्न करण में जन्मे जातक होते हैं, अपने पिता के वंश को सुरक्षा प्रदान करने वाले, उस वंश का संरक्षण करने वाले होते हैं। संयुक्त परिवार में रहना पसंद करते हैं। छोटा परिवार पसंद नहीं आता है, इनको बड़ा परिवार पसंद आता है, इसलिए संयुक्त परिवार में रहना पसंद करते हैं। ग्रुप में मिलकर काम करना पसंद करते हैं, समूह में मिलकर काम करना पसंद करते हैं। देखिए, संयुक्त परिवार में भी रहना पसंद करते हैं, अर्थात भीड़ भाड़ में रहना पसंद करते हैं, जहां इनके आसपास में खूब सारे लोग हों। समूह में मिलकर काम करना पसंद करते हैं। अकेले काम करेंगे तो बोर होंगे, समूह में काम करेंगे तो कई लोग इनके आसपास होंगे। आध्यात्म से जुड़े कार्य करना एवं जीवन की समस्त अभिलाषाओं को पूर्ण करने में सहयोगी होता है। आध्यात्म से जुड़े कार्य करना अर्थात पूजा पाठ से संबंधित, भक्ति भजन से संबंधित कार्य करना एवं जीवन की समस्त अभिलाषाओं को पूर्ण करने में सहयोगी होता है। किंस्तुघ्न करण में जन्मे जातक स्वयं के कार्य की भांति दूसरों के कार्य में भी सहयोगी होते हैं। किंस्तुघ्न करण में जो भी जातक जन्मे होते हैं, अपना काम तो करते ही करते हैं, इसके अलावा दूसरे के कार्य में भी सहयोगी होते हैं, दूसरे का भी मदद करते हैं। यदि दूसरे का कुछ काम बिगड़ रहा है, वहां भी जाकर के वे सहयोग करते हैं। जब शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा को किंस्तुघ्न करण हो, ऐसी अवस्था में सभी प्रकार के थकाऊ एवं कष्टदायक कार्यों को सरलता से संपन्न करने के लिए प्रयोग किया जा सकता है। शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा को किंस्तुघ्न करण हो, शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा को पूर्वार्ध में अर्थात पहले आधे तिथि में किंस्तुघ्न करण होता है। ऐसी अवस्था में सभी प्रकार के थकाऊ एवं कष्टदायक कार्यों को सरलता से किया जा सकता है। थकाऊ एवं कष्टदायक कार्यों को सरलता से संपन्न करने के लिए प्रयोग किया जा सकता है। किंस्तुघ्न करण सभी प्रकार के शुभ कार्यों के लिए मान्य है। किंस्तुघ्न करण चाहे जैसा भी शुभ काम आपको करना है, सभी प्रकार के शुभ कार्यों के लिए मान्य है। किंस्तुघ्न करण है तो बहुत सोचा विचारी करने की आवश्यकता नहीं है, आप कोई भी शुभ काम किंस्तुघ्न करण में कर सकते हैं। इस तरह से इस वीडियो के माध्यम से आपके सामने पंचांग में करणों के गुण एवं स्वभाव के बारे में जानकारी प्रस्तुत की गई। मैं आशा करता हूं कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके अवश्य बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए, जिससे कि पंचांग में करणों के गुण एवं स्वभाव के बारे में सभी लोगों को जानकारी प्राप्त हो सके। अब मुझे आगे दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो पर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बम बम भोलेनाथ की जय, जय गुरुदेव, जय माता रानी की।